बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Alisha designing. आज हम आपको बहुत ही आसान सा neck design बनाना सिखाएंगे जो इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और ये neck design beginners भी बहुत आसानी से बना सकेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पे ये स्टिक पेपर लिया है जिस पे हमने अपने नेक की कटिंग करनी है। इसकी चौड़ाई यहाँ पे हमने ली है नौ इंच और लंबाई हमने ली है सात इंच। इसको फोल्ड करेंगे। अब हमारे नेक की जो चौड़ाई है वो हमने चार इंच रखनी है, आप अपने नाप के हिसाब से लें। और लंबाई हमने पाँच इंच लेनी है, तो यहाँ पाँच इंच तक निशान लगाएंगे। इसके बाद स्केल की मदद से हमने यहाँ पे दो लाइनें ड्रॉ कर लेनी है। इस तरह से लाइंस ड्रॉ करने के बाद हम यहाँ पे इसको राउंड शेप दे देंगे। जहाँ पे हमने ये निशान ड्रॉ किए हैं स्टिक पेपर को काट लेना है। इस तरह से काटने के बाद अब यहाँ पे एक इंच छोड़ के एक्स्ट्रा स्टिक पेपर काट देंगे। आप देखें यहाँ पे हमने अपने गले की जो कटिंग है वो कर ली है। अब अपनी शर्ट की फ्रंट पार्ट लिया है, इसके सेंटर में हमने इसको पेस्ट करना है। स्टिक पेपर का सेंटर है, शर्ट के इस सेंटर वाली लाइन पे आना चाहिए। स्टिक पेपर को मैंने शर्ट की उल्टी साइड पे पेस्ट किया है। अब फ्रंट साइड पे हमने एक नेक के सेंटर में नहीं, साइड पे हमने नेक लाइन बनानी है। तो यहाँ पे हम पहले निशान लगा लेंगे ताकि जब हम इस पे नेक लाइन अटैच करें तो एक जैसी आए। शर्ट के सेंटर से लेके लेफ़्ट साइड तक हमने यहाँ पे साढ़े तीन इंच तक निशान लगाने हैं। दो, एक ऊपर लगाएंगे, एक नीचे वाली साइड पे लगाएंगे और स्केल की मदद से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये लाइन मैंने ड्रॉ कर दी है यहाँ पे। अब इसकी जो लंबाई है हमने यहाँ पे चौदह इंच तक ली है तैयार, हम चौदह इंच लेंगे। आप इसकी लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। अब इसके ऊपर हमने यहाँ पे ये पट्टी लगानी है जिसकी लंबाई हमने चौदह नहीं सोलह इंच ली है। जितनी आपने नेक लाइन तैयार रखनी है उससे दो इंच एक्स्ट्रा लेनी है और चौड़ाई दो इंच तक ली है। यहाँ पे सबसे पहले हमने ये पट्टी ली है, इसको इस तरह से फोल्ड करके हमने क्रॉस में pintex डालनी है। बिल्कुल बारीक pintex डालेंगे जो कपड़े के किनारे पे होती हैं। सारी पट्टी को हम इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे और क्रॉस में pintex डालते जाएंगे। आप अगर इस डिज़ाइन में pintex नहीं डालना चाहते तो तिरछी भी डाल सकते हैं या सीधी भी।
यहाँ पे मैंने सारी पट्टी पे क्रॉस में pintex डाल दी हैं। अब इसके बाद इसकी साइड नेक लाइन की साइड पे हमने एक साइड पे समोसा डिज़ाइन बनाना है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे चौकोर पीसेस लिए हैं जिनकी लंबाई और चौड़ाई डेढ़ डेढ़ इंच है। इस तरह से फोल्ड करके समोसा डिज़ाइन में ऊपर से हमने पट्टी के एक इंच छोड़ना है, एक इंच छोड़ के यहाँ पे इस तरह से ये समोसा डिज़ाइन रखना है और सिलाई लगानी है सेम ऐसी ही सारी पट्टी की एक साइड पे इस तरह से के पीसेस फोल्ड करके समोसा डिज़ाइन में बिल्कुल साथ साथ रख के सिलाई लगाते जाएंगे। अब पट्टी के ये नीचे वाली साइड से भी हमने हाफ इंच कपड़ा छोड़ना है जो अंदर सिलाई में जाएगा। अब सारे समोसा डिज़ाइन हमने सीधी साइड पे लगाए थे, इनको इस तरह से लगाने के बाद फोल्ड करेंगे तो जो इनका एक्स्ट्रा कपड़ा है वो अंदर फोल्ड हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने अपनी शर्ट ली है, ये वाले जो निशान लगाए थे बिल्कुल इसके ऊपर हमने सिलाई लगानी है ताकि हमारी नेक लाइन जो है वो बिल्कुल सीधी आए। अब देखें यहाँ पे ये वाला जो स्टिक पेपर है यहाँ तक सिलाई आएगी हमारे नेक की, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है अंदर फोल्ड हो जाएगा। तो ये वाला जो समोसा डिज़ाइन जहाँ से हमने लगाने शुरू किए हैं ये बिल्कुल हमने स्टिक पेपर के साथ रखना है और नीचे जो लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर पट्टी को रख के हमने सिलाई लगाते जाना है। अब आप देखें यहाँ नीचे से ये वाला जो हाफ इंच हमने लिया था एक्स्ट्रा कपड़ा, इसको अंदर इस तरह से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। नीचे से हमने कॉर्नर जो अच्छी तरह से सेट करना है और उसके बाद सिलाई लगानी है। अब यहाँ दूसरी पट, पट्टी की दूसरी साइड से भी ये एक्स्ट्रा जो एक हाफ इंच कपड़ा अंदर की साइड फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे।
नेक लाइन मैंने कपड़े पे अटैच कर दी है जो बहुत ही खूबसूरत लुक दे रही है। आप इसकी लंबाई मैंने पहले भी बताया कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे बुकरम मैंने पहले ही पेस्ट कर लिया था। अब इसके नीचे हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है और इस तरह से रखना है और बिल्कुल स्टिक पेपर के किनारे पे सिलाई लगानी है। स्टिक पेपर के किनारे पे सिलाई लगाने के बाद उल्टी साइड पे डेढ़ इंच कपड़ा छोड़ के एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो काट लेना है। अब आप देखें यहाँ पे ये डेढ़ इंच कपड़ा छोड़ के एक्स्ट्रा काट लिया था और अंदर से भी हमने स्टिक पेपर के अंदर वाली साइड से भी कपड़ा काट के एक्स्ट्रा कट लगा के इस तरह से कपड़े को उल्टी साइड पे फोल्ड करके तुरपाई कर लेनी है। तो आप देखें यहाँ पे ये वाली नेकलाइन जो यहाँ से कितनी खूबसूरती से आई है और फिनिशिंग के साथ आई है। इस तरह से अंदर फोल्ड करेंगे, बिल्कुल जितना स्टिक पेपर है उसको कवर करके हमने तुरपाई कर लेनी है। और यहाँ पे हमने ये वाले जो क्रॉस के निशान बनाए इनके सेंटर में और समोसा डिज़ाइन पे बीड्स लगाने हैं। तो आप देखें यहाँ पे हमारा neck design जो है वो बन के तैयार हो गया है। बीड्स हमने अटैच कर दिए हैं। ये जो समोसा डिज़ाइन बनाया था इनके बिल्कुल किनारे पे सॉरी, और ये वाली जो नेक लाइन बनाई थी इसके सेंटर में जो क्रॉस का pintex डाल के हमने क्रॉस का निशान बनाया था यहाँ पे भी बीड्स लगाए हैं। और ऊपर गले की हमने अंदर की साइड एक्स्ट्रा कपड़ा फोल्ड करके तुरपाई कर ली है। उसके बाद हमारे नेक की जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आ रही है। बहुत ही खूबसूरत सा neck design है। इंशाल्लाह आप लोग बहुत ही आसानी के साथ इसको बना सकेंगे। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ share भी कर दें। चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE करके जाइएगा। रखें अपना ढेर सारा ख्याल, दुआ में मुझे भी याद रखें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।